हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो माई चैनल, मैं हूँ आपकी फ्रेंड वर्शा, आज की इस वीडियो में आपर हम बात करेंगे वीड एंटरेंस एक्जाम 2021 की इंग्लिश लाइंग्विज के पेपर की आप लोग बहुत टाम से रिक्वेस्ट करें थी कि इंग्लिश लाइंग्विज का पेपर डिसकस किया जाए तो हम आज इसको डिसकस करेंगे, बहुत ज़्यादर डीप में इसको डिसकस नहीं करेंगे हम कोशिश करेंगे कि आपको मैं एक तरह से पेपर परवाइड गरा दूँ जिससे आपको एक आडिया रख जाए कि आपके एक्जाम में किस तरह का पूछा गया था 2021 में और जिससे आप अपने 2022 की त्यारी कर पाएं ठीक है सबसे पहले आपको यहाँ पर ओप्शन्स दे रखें है तो देखे यह पास्ट का नहीं है यह पास्ट का नहीं है यह नहीं है और I can stay up till very late तो यहाँ पर यहाँ पर अगर हम options के according या sentence के according भी आप जाएं क्योंकि यह past में है sentence तो यहाँ पर हमारा code fit बैठेगा यह हो जाएगा हमारा there was a time when I could stay up till very late इससे याद रखें यह was दे रखा है यानि कि यह sentence हमारा किसमें है? past tense में है ठीक है? next question पर आईए your car is fine now there was a problem with the gears but we dash it had fixed, have fixed, has been fixing या फिर fix again sentence यहाँ पर देखें past में है, present में है, क्या दे रखा है? देखें यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर यह sentence हमारा present में है, यह हमारा past में है यानि कि यहाँ पर हमें पता चल रहा है, कि जो past moment है, उससे पहले ही हमारा जो पहला वाला जो action है, वो complete हो चुका है यानि कि जो problems थी gears में, वो fix कर दी गई है, अब car उसकी ठीक है, यानि कि अब ठीक है और पहले खराबती लेकिन उसको fix कर दिया गया है, यानि कि जो present tense है, उससे पहले ही हमारा, जो पहला वाला sentence है या जो action है हमारा, वो complete कर लिया गया है, इसलिए यहाँ पर जो option होगा, वो हो जाएगा हमारा have fixed, ठीक है नेक्स्ट है, once a time, there was a beautiful princess, बताइए आपको पता है, once के साथ हमेशा क्या आता है, once के साथ हमेशा upon आता है, इसमें ज्यादा discuss करने वाली बात नहीं है चीक है, the car went dashed the tunnel, बताइए, above, below, through, या फिर over tunnel के किस तरह से जो car है, वो गुजरेगी देखें, यहाँ पर tunnel की बात करें, tunnel के below, tunnel के नीचे नहीं जाएगी, यह कट गया over नहीं होगा, above नहीं होगा, tunnel के उपर car नहीं चलते tunnel के through होके गुजरे, यानि एक साथ से दूसरी साथ जा रही है, वो tunnel से, ठीक है इसलिए यहाँ पर option C, through हुमारा right answer हो जाएगा, दका went through the tunnel, ठीक है, next question है, we located the key dash the lock, key के संग क्या आता है, proposition है, बताईए, lock और key का आपको relation यहाँ बताना है, तो उसके लिए best होगी हमारी proposition for, we located the key for the lock, यानि की lock के लिए हमने key locate कर ली, ठीक है, next आईए, अब यहाँ पर आपको opposite bird बताने है, जल्दी जल्दी बताईए, जल्दी पढ़िए, जल्दी आंसर करिए, आप लोग भूत देर देर में आंसर करते हैं, melancholy का मतलब, यहाँ पर sad और depressed से है, देखे, डारेक्ट में बता देती हूँ, इसका आंसर हो जाएगा, इसका मतलब होता है, happy या फिर, आपके पास कोई high spirit है, ठीक है, it means, यहाँ पर option ए, right आंसर हो जाएगा, रिपल्सन का जल्दी बताएए, aversion, distribution, पेटल्सन या फिर attraction, रिपल्सन का मतलब होता है, किसी चीज को reject करना, और attraction का मतलब क्या होता है, आपने कोई भी चीज accept की है, option D, right आंसर हो जाएगा, estuage का क्या होगा, mitigate, inflame, inhibit, या फिर ever, देखें, estuage का मतलब यहाँ पर होता है, easy, या फिर कोई भी चीज, make less severe, ठीक है, और inflame का मतलब यहाँ पर हो जाएगा, to make more, boilend, तो यहाँ पर estuage का मतलब हो जाएगा, inflame, चीक है, next है, अब आपको यहाँ पर similar birds बताने है, disposed का क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर करिए, disposed का, disposed का मतलब होता है, inclined, या फिर आप इसको normal language में willing भी बोल सकते हैं, option derived answer हो जाएगा, disrupt का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को stop करना, या फिर किसी problem का कारण होना, तो इसका क्या हो जाएगा, interrupt, ठीक है, interrupt, next है, dissipate, dissipate का पहले मतलब बताएगे, dissipate का मतलब, waste से निकाल सकते हैं, तो ये waste तो आपका direct दे रखा है, option भी हो जाएगा, या फिर आप इसको fritter भी बोल सकते हैं, money से fritter होना, यानि कि उससे दूर होना, next देखिए, अब यहाँ पर EDM phrases दे रखें आपको, to fish in troubled waters, यानि कि troubled water में fish का मिलना, it means कोई ऐसी bad situation है, उसमें आपको benefit मिला है, ठीक है, option C, right answer हो जाएगा, ठीक है, paint the town red, paint the town red का मतलब क्या है, कि कोई भी ऐसी situation, जहां already वो हो रही है, action और आपने उसी तरह का और action करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, कि public place, आपको पता है, public place में पहले ही बहुत show होता है, अब आपने वहाँ पर और जोड-जोड से celebrate करना स्टार्ट कर दिया, तो option C हो जाएगा, to celebrate noisily in public places, ठीक है, next है, the fair and square policy of the chairman of the committee has made him very popular among the residents of the town, अब यहाँ पर देखिए, यह the fair and square policy, यह highlight हो रहा है, तो आपको idiom phrase बताना है, fair and square policy का मतलब क्या है, कोई भी चीज हम कहते हैं न, fair है, it means, वो clear है आपको, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, means to be honest, ठीक है, clever, clever तो किसी person clear होगा, यहाँ पर policy की बात की जा रही है, तो हम clever policy को नहीं बोल सकते हैं, यहाँ यह बोल सकते हैं, जो भी policy है, हमारी honest है, transparent है, ठीक है, next है, somebody has stolen my watch, अब आपको यहाँ पर इसका passive और active voice बनाना है, ठीक है, बताए, इसका passive voice क्या होगा, active voice दे रखा है, सबसे पहले तो my watch लीजे, क्योंकि पहले last से लेते हैं, my watch has दे रखा है, तो has के संद क्या आता है, been, तो my watch has been stolen, ठीक है, आप यह लिख सकते हैं, right answer क्या हो जाएगा, my watch has been stolen, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर why someone is, ठीक है, यह नहीं होगा, my watch is stolen, यह भी नहीं होगा, my watch was stolen, यह भी नहीं होगा, यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही answer आ रहा है, my watch has been stolen, यह इसका active voice हो जाएगा, ठीक है, next है, all the dinner had been eaten before they finished the conversation, बताएइए इसका क्या होगा, बताएइए इसका क्या होगा, बना ये, they had eaten all the dinner before they finished the conversation, यह हो जाएगा, इसकाब correct answer, ठीक है, option D, they had eaten all the dinner before they finished the conversation, ठीक है, next है, they taught him French and gave him a dictionary, active voice बनाईए इसका, he was taught French, and given a dictionary by them, ठीक है, यह हो जाएगा, answer सही, option A, यह नहीं होगा, क्योंकि देखिए, यहाँ पर, second form आ रही है, past tense है, तो was आ गया, were नहीं आएगा, दे के साथ, और, क्योंकि यहाँ पर he है, तो हम him है, इसलिए हमने he लगाया है, दे भी नहीं आएगा, he was wing, was wing भी नहीं आएगा, he is taught, he के संग is तो बिलकुल नहीं आएगा, इसलिए हाँ आपर options, A, right answer हो जाया, he was taught, ठीक है, नेक्स्ट है, दा पेंटिंग्स बिल्वी, एक्जिबिटेट वाई दी ओर्गनाइजर्स, तिल दी एंड आफ दी मंद, काई यह इसका, देखें, यहाँ पर यह future में है, तो हमें यह भी future में बनाना पड़ेगा, विल्वी है, तो विल्वी की जगे है, वी तो कट जाएगा, तो देखें, यहाँ पर, यह तो, यहाँ पर हमारा future में यह tense नहीं है, यह कट गया, यह future में है, ये भी फीचर में नहीं है और इसमें B दे रखा है B हमें हटाना है विल आना चाहिए तो option B हो जाएगा The organizers will exhibit the paintings till the end of the month ठीक है Next है The author has written a special edition for children बताए देखे यहाँ पर हम बात करते हैं इस question की तो हमें उठाना है पीछे से a special edition ठीक है for children अब यहाँ पर has दे रखा है तो has been लगाना होगा यहाँ पर being नहीं आएगा was नहीं आएगा इस नहीं आएगा इसलिए option D right answer हो जाएगा चीक है अब आपको यहाँ पर error दिखाना है error कहाँ पर है correct sentence बताए not only they need clothing but they are also short of food बताए error है या नहीं है देखिए जब not only जब शुरू में आता है sentence के तो वहाँ हम उसको inverted comma में use करते हैं क्योंकि वहाँ पर हमारी वर्फ क्या हो जाती है subject से पहले आ रही है तो यहाँ पर जो हमारा present tense है वहाँ पर इसके according अगर हम बात करें तो option B right answer हो जाएगा not only do they need ठीक है next आए the ground was wet outside when I got up in the morning I has been raining all in the night has been raining all in the night यहाँ इसमें आप यह highlight है आपको यह बताना है इसमें कहां गलती है old federation जो हमें दे रखा है देखें यहाँ पर has been दे रखा है ठीक है जबकि यहाँ पर हमारा पूरा sentence किस तरह का है कि यहाँ पर हमारा sentence होना चाहिए था had been raining all through ठीक है यह होना चाहिए था हमारा sentence option C हाँ पर हमारा right answer हो जाएगा ठीक है यानि कि पूरी रात बारिश होई है next है the woman emancipation bill was sent back to the loksawa by the president for further examination देखिए further scrutiny यहाँ पर गलत sorry further scrutiny जो है world यह यहाँ पर सही होगा क्योंकि scrutiny का मतलब है आप किसी भी चीच की critical observation कर रहे है ठीक है further examination नहीं होगा examination तो ऐसा होगया चुटे मुटे बात हैं आप उनको check कर रहे है लेकिन यहाँ पर further scrutiny होगा क्योंकि यहाँ पर बिलकी बात की जा रहे है तो यहाँ पर आप किसी की critical evaluation कर रहे है observation कर रहे है तो वहाँ पे फर्गतर स्कूर्टिंग बिल्कुल correct word होगा, इसलिए option भी यह right answer हो जाएगा Next है the novel which he wrote in two months quickly become popular बताएए क्या होगा The novel यानि यह वो novel जो कि उसने पहले लिखी थी two months पहले quickly popular होगा तो sentence तो बिल्कुल सही लग रहा है, which है he wrote in two months quickly become popular बिल्कुल सही है, no improvement, ठीक है The finance minister said that he would work for the impartial distribution of wealth equitable, just, fair, no improvement बताएए impartial बताएए कि सही है देखिए यहाँ पर impartial की जगे, जो right word होगा, वो जाएगा equitable यानि कि, जो minister ने कहा कि वो, जो equal distribution है, health का, उसके उपर काम करेंगे ठीक है तो यहाँ पर equitable correct होगा, impartial की जगे, ठीक है तो यहाँ पर option, see right answer हो जाएगा, ठीक है तो यही थे आज के questions, जो remaining questions है, वो हम अपनी second class में discuss करेंगे अब तक इन questions में आपको कोई भी doubt है, तो please ज़रूर बताएगा, जो second part है, इसका हम उनमें वो सारे doubt ले ले लेंगे, ठीक है तो आज के लिए तना है, होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक केज़े, फ्रेंट से शेयर कीज़े और किसी भी तरह के कोई भी query हो तो जो रोड बताएगे